वेल्कम बैक टू आर्ट थेओरी मास्ट्री और यहां पर आपको मिलेगा पेपर 3 के पूरे 75 कोशन जिसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा उस पेपर को खुद अटेंप करनेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं हेलो अमेजिंग लेनर वेल्कम टू वीजुल नेट सीरीज और आज हम जनवरी महिने का 2017 को पेपर करेंगे और पेपर 3 करेंगे आज आज 20 जुलाई 2020 को में यह रिकॉर्ड कर रहा वीडियो तो चलिए करते हैं पेपर 3 में 75 कोशन होंगे ठीक है तो पहला कोशन हमारे समने अ आर्टिस्ट वीज नौन टु मित आज सेरीग्राफी अज़ मीडियोम आज आ अंज मीडियोम आछ एक्षान किस नज दिया था केजी सुब्रमयम जोने सेरीग्राफी को जो स्क्रीन केजाते है उससे अपना इनि आर्टिस्टिक एक्स्ब्रेशन दिखाया था ठीक हैं तो ह हमारा जाया केजी सुपिमनियम नेक्स्ट चोशन पर चलते हैं कोशन नमबर सेकिन हमारा सामने तक ग्रूप ऑफ 12 आर्टिस्ट नेम इंडियन प्रिंट मेकर्स गिल्ड वस फाउंड इन जो एक गिल्ड वाला जो पीन मेकर के लिए ग्रूप इस्टैबलिश किया था वह 1990 में किया गया था ठीक है और 12 आर्टिस्टों के साथ मिलकर किया गया था नेक्स्ट उसन को चलते कोशन नमबर 3 हमार सामने ट्रेडल पैंटर्न सिलेंडर एंड रोटरी मशिन बिलॉंग स्टू देखे यह ट्रेडलर और प्लेट और सिलेंडर रो Q4 Ami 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 Am यह प्रिंट यानि ग्राफिक आर्टिस नहीं है मतलब प्रेंट मेकर नहीं नेक्ट वसन को चलता है । question 6 दक हमारे सामने है who made printed illustration for Ravindanaar Tago's book Sahajpaath Ravindanaarlea की जो book थी Sahajpaath उसके लिएамन इलास्टेशन बनाया था नंद enormous नंधिलाल बौस ने ठेक है नंधिलाल बौस ओर जो ररविंदानार Tago's थे वह कई जगा घूमाने भी लेगए देश- happy विदेश इनको इंट्रडूस कराया कई जगह और फिर जो इन्होंने शान्तिनिकेतन की स्थापने कि तुम आपे प्रिंसिपल भी बनाया नंदलाल बॉस को को सेवन हमा सामने दो लमासू रिप्रेजेंट जो लमासू वर्ड है वो किसको रिप्रेजेंट करता है वो रिप्र जो मैसो पुटामिय साइड के यह गोड होता है कि बगवान माने जाते मैसो पुटामिया के मांके तो यह है हमारा लमासू नेक्स्क्रेशन को चलते है कुशन नमबर 8 है फ्रॉम वेर डिड अम्वी दरुन्दा टेक इस आर्ट एजुकेशन अम्वी दरुन्दा ने अपनी आर्ट एजुकेशन कहां से कंप्लीट करती है तो यह किती सर्जेजेग कॉलेज अफ आफ आफ मुंबई से ठीक है नेक्स्क्रेशन पर चलते है कोस्टन नमबर 9 है हमारा सामने हूप पेंटी दर सीरीज नेम आफ्टर द साइक्लोन आफ्टर साइक्लोन पेंट करती पारित इंप्रेशन था वो बैसोली शहली में उस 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 शो को यह नहीं दिखाने के लिए वो यूज करते है से सौन कीरवा ठीक है यह इनकी विश्रिस्ता में भी आ जाती है अट्रिप्यूट्स में भी आ जाता है नेक्स कोस्टन पर चलते कोस्टन नमबर 11 पेपर कट आउट यूस फोर डेकोरेटिंग अन ऑबजेक्ट इस नौन ऐस देखिए जब हम पेपर को काट कर किसी ऑबजेक्ट पर चिपकाते हैं तो उसको कहते हैं डोको पेज ठीक है तो यह रहा हमारा डोको पेज इसमें आप कोई साभी पोर्ट लिली जे कोई सी भी शेप लेले जैंगे जो भी आपके सामने जुप इवकॐट हो उसको ले ली हैं और उस अभ्यक्श्ट को यहनि थोड़ा सा ज्यादा बराबर मात्र में पानी मिल पेस्ट कर देजे seniors इस आटे हैं आपने जो भी आपका जो वाल पर चलते है, question number 12 है हमारा सामने है, ट्रिपिच पेंटिंग एंटाइटल वेर आर ओल्ड फ्लावर गोंज इस पेंटिड बाए, तो यह जो पेंटिंग है ना, वेर आर ओल्ड फ्लावर गोंज यह बनाया थी, अर्पना को और ने और बहुत सिंपल मैसिज था, कि जहां पर human का existence होगा, महाँ पर nature को harm पहुचना ही पहुचना है, ठीक है, next question पर चलते, question number 13 है हमारा सामने, where is Rosa of Rani Sipani, जो Rani Sipani की जो मस्जिद है यह रोजा है, तो यह एहमदाबाद के अंदर पढ़ती है, ठीक है, next question क्यों चलते, question number 14 है हमार सामने, who coined the term anti-art, जो anti-art का जो शब्द है, यह coin के दा हमारे डूचंप ने, Marshall Duchamp, Marshall Duchamp जाने जाते हैं अपने काम के लिए, और इनोंने, इनका अपने fountain वाला बर्ग देखा होगा, जो यह एक toilet sheet रख दीती है, इनोंने अपनी आर्ट गैलरी में, देखा होगा आपने उसको fountain कहता है, और एक और उसी से इनोंने एक ready-mate आर्ट का भी शब्द निकाला था, और anti-art, basically क्या था ना, anti-art का जो शब्द निकाला था ना, इसके पिछे यही fountain वाला काम था, इनका, जो यहनी society को oppose करने के लिए उन्होंने आट गैलरी में रख दिया था, शो करने के लिए अपना काम की oppose करने के लिए society में, उस टाइम world war चल रहे था है, ठीक है, next question पे चलते है, question number 15 है हमाँ सामने, who is the author of the book exploring India sacred art, यह वाली जो book exploring India sacred arts, यए किसने लिखी थी ये लिखी थी step virus स्टेह ला Aujourdगे स्टेहा के लाजय नहीं रिखा जानता नहीं में जैसे, जिसके बारे मिरे मैं लिखा जिसके लिए जानता नहीं, जैसे बदामी की बवए सामने जी क्वोश्न घृ कनसी जलते है, 1. वो कश्मीर में मिलती है सबसे पहले है ठीक है इसके कई सारे हैं अमें मिलें साक्ष्य बगरा ठीक है तो हमार कश्मीर में रहे गए विशनु की जो मुलती है नेक्स कॉशन पर चलते हैं question number 17 है हमारा सामने name the earliest cave होगा है यह ठीक है whose entrance decorated is proto wooden type जो proto wooden type का entrance है वो है हमारा सबसे ज्यादा दिखता है तो वह है फ्रेंच क्लासिजम का ला निकॉलास पोशियन ठीक है नेक्स लोशन के वह चलते है साक्षय मिले उसी के उपर राजिस्थान में इसका नाम काली बंगन रख दिया गया ठीक है तो नेक्स क्वेशन पर चलते हैं कोशन नमबर 20 हमारे सामने हार्वेस्टर इससकप्चर बाइं जो हार्वेस्टर का स्कप्चर है यह पनाया था हमारे राम किंकर बैज ने और इनका काफी सिंपल कॉंसेट रहता था इन्होंने जो मीलो बनाया है जो बार्बरा है पर थी वह एक यूएस की यूएस स्कप्चर है ठीक अमेरिकन स्कप्चर इन्होंने कई सारा काम किया स्कप्चर के अंदर आप देखना उसको फिर आते हैं हमारे इन्होंने बहुत सारी फेमस है बेसिकली यह जो राइट है सुजन के लेंगर और इन्होंने यह वाली बुक लिखी है मेनिंग फर नोट वालिती बट अ फंचन अफ तंब और इनकी फिरमस भॉक है फीलिंग फोर्म ठीक है फेलिंग एंड फोर्म नेक्स कूरशन पर चलतर काॉशन नूंबर 23 हमार सामने बर्निंग ऑफ मार्बल स्टोर्न कुड बी एक्स्प्रेस्ट थू फॉर्मॉलेशन यह हमारे सामने यह फॉर्मॉला दिया हुआ है तो इसको हमने देखना है तो C a co3 का मतलब पता होना पर आपको इसको कहते है केलशियम कार्वोनेट और केलशियम कार्वोनेट को जब हम घ्ट करते है तब यह बन जाते है कैल्शियम ऑक्साइड बच जाताहं और जो कार्भंदाई अक्सेड पता है c o 2 वह उड़ जाता है ठीकें august. यह बचा है तीक यह Hindi Mool थे किससे इंफ्ल्एन्स थे है वह माय की Aztek, जो स्कॉब्चर थे उनकि काफी इंफ्ल्एन्स थे जो हैं जो मूल थे ठीक है इनकी एक और फेमस फिगर है जो यहनी माया इस ऐनी Aztek सब्ब्यता के जो स्कॉप्चर आप समझ में आएगा आपको थोड़ा सा थोड़ा से थोड़ा आप से बनाया इन्हों नेक्स्ट पर चलतेकं तो कोशन नमबर 25 ए देखे जो ओरिजनेटर के लिए यूस किया जाता है हमारे अड़िटाइजिंग फील्म है तो वह है क्रेडिट लाइन ठीक है बेसिकली क्या होता है यानि कहां से ओरिजनेट हो है वह कॉंटेंट इसलिए उसको क्रेडिट लाइन कियाता है नियुक्त वह जल्ड़ कॉश्ण नुमर ट्वेंटि सिक से हमारे सामने इन विच सिटी द अंडर ग्राउन री प्रेजन एंप्र अंपरेंट इस्टीन कांटेक्स फॉर पोउस्टर अंडर्ग्राउंड के लिए किसे जाना जाता है जो प्वोस्टर के लिए फेमस है हमारे लंडन और लंडन थैक्राउय पॉस्टर के लिए फेमस पहले सारे पोस्टर लगता है अंडर्ग्राउंड जो यहां पे वहिकल अग्रा चलते अडरे से बित्क कुल जाला प्रोंपोचन किया जाता था अलक ओलक तरिके से क्या जाता है सिकि और जो पोड़ा dot मुजएम बना पॉर्लेंस और ध्यान किना थीका थ्यान रखना पोस्टर मंजे मैं पॉलेंड के इंदर और काफी famous music में यह poster का next question पर चलते question number 27 है हमारा raster and vector are the main are the two main ways of saving देखिए जो vector और raster में हम file save करते है digital image में save करते है ठीक है और graphic होता है यानि हमारा जो हम create करते है हम save हमेशा digital mode में करते है ठीक है next question पर चलते question number 28 है हमारा सामने to print photographic tones the image is converted into a series of dot ठीक है जब हमें print करना होता है तो वो dot में आ जाते है मतलब half tone में वो image convert होते है then वो print होती है half tone में मतलब dot में ठीक है तो हमारा first option है बिलकुर सही है question number 29 पर आते है one of the key theory that underpin the foundation of design design के जो foundation है उसमें एक important key कौन है हमारी theoretic वो है जिसार theory ठीक है जिसार theory में basically कई सारी प्रिंसिपल होते हैं जिसमें proximity होता है आपका similarity, closure, figure and ground negative positive के बात करते हैं यानि properly जो designer के foundation elements होते हैं उनके बारे में अच्छे से बताया जाता है जिसार्ट के theory में ठीक है तो हम next question पर चलते है question number 30 है हमारे सामने which was the first commercial from the printing press to be used with the movable type movable type के लिए first commercial में क्या उसकिया गया वो था letter press printing next question पर चलते है question number 31 हमारे सामने select the correct sequence of the process in the printmaking printmaking के हमें process sequence के अंदर लगाने तो सबसे पहले हम करेंगे grind करेंगे लीथोग्राफिक का दिया रखा है तो लीथोग्राफिक में पहले हम अपने जो पत्थर होता है जो लीथो का stone होता है उसको grind करते हैं देन हम ड्राइंग करते हैं ड्राइंग के बाद हम gum Arabic apply करते हैं देन हमारा printing होता है पेपर पर तो हमरा first option बिल्कुल सही होगा यहां पर नेक्स कोशन पर चलते हैं कोशन नमबर 32 हमार सामने select the correct famous printmaker in chronological order देखिए समय के अनुसार हमें famous printmaker को लगाने तो सबसे पहले यहां पर आएगा Michael Walmart आएगा फिर आएगा ओटो बियोनी लियोनी फिर रेंब्रांट देन विलियम होगा इनकी मैं आपको अच्छे से बताता हूँ जो डेटो परते हैं वॉलमट के आएगे हमारे 1432 और यह जर्मन के कलाकार है ठीक है जर्मनी कलाकार है जर्मन फिर आते हैं ओटो लियोनी आएगे हमारे जो इटली के कलाकार है वो 1578 में इनका जर्मन हुआ रेंब्रांट आते है 1606 डच मतलब नीदर लेंड के हैं यह 1606 में जर्मन फिर लास्ट में आएगे हमारे विल्यम होगा 1607 में और इनका जर्मन में UK के अंदर होता है ठीक है तो हमारा सही स्रीक्वेंस लेगे है चौथा ओप्शन हमारा है यहां पर सही होगा समय के अनुसार हमें लगाना है तो सबसे पहले यहां पर बुटकट ही आएगा फिर फिर एचिंग फिस्किल तो हमारा चौथा ओप्शन आपे बिल्कुल सही होगा बुटकट का हम देखा जाए कि 220-80 चाइना के अंदर फिल लिथोगराफी 1700 में सेंफेल्ड एचिंग का आएगा हमारा 18 सेंचुरी कह सकते हैं और स्क्रीन पिंटिंग का हमारा 1910 ठीक है तो हमारा यही सिक्वेंस रहेगा फॉर्ट ऑप्शन ने बिल्कुल सही होगा नेक्स आखा उपसे पहले पुरानी गुफा आएगा जो भाजा की गुफा है रहा ह॥क्त है तो इसका हुदा की否रा ठेक है जह के हमारी कारले की जो जेकिंद से लेकर, कैसा बंस्ती प्राले कीorkश्यूरी संचियूरी विरह sagt दक्षिन बारत की गुफ़ा है करनाटक राजे में स्थित्य और एलोरा की आईगी हमारी 600 से 1000 के बीच में 1000 AD और एलोरा की तो आपको पता ही है तीनो दर्म से रिलेटिड है और बहुत लंबी चोड़ी गुफ़ाय है इसमें सबसे जादा मूर्तिया बनाई गई है तो हमारा फर्स्ट ऑप्षिन आपे बिल्कुल सही हो जाएगा नेक्स कोशन पे चलते और कोश्ट नंबर 35 है हमारा सामने अरेंज अ फॉलिऻंग आर्टिस इन क्रोनल क में लगाना है सिक्विंस में लगाना है ठीक हैं समय कहां नु समय साथ तो सबसे पहला हमारा कांडिंस की आएगा, जो सबसे पुरा नảiकांडिस की फिर मतीज, दन्पाउल, क्ली, लास में पिकासो इनका मैं जन बताता हूँ, जो कांडिस की है, वे रशन कलाकार है, जिन्सका जन वाются, 66 फिर राते है henry Matisse , henry Matisse , joh 1 France इनका जन्म 1869 गृए पॉल्क्ली जूएक स्वीज आर्टिस्ट स्वीजर लेंड के रहने वाले इनके जन्म 1859 में हुआ पिकासु जो स्पीन के गलार कार है 818-181 में इनका जन्म हुआ अगर पिकासु को याद करने और तो आपको 18 का उल्ता कर देना तो यह हो जाएगा हमारा सही सिक्वेंस तो हमारा तीस आप्शन आपे बिल्कुल सही हो जाएगा देखे हमें समय के अनुसार भारते गरंतों को लगाने तो सबसे पहला आएगा सबसे पुराना जो है वरा व्रहत सहीता व्रहत सहीता लिखी थी वरा महीर ने वरा महीर और इन्होंने लिखी थी 580 अराउंड ठीक है फिर आते हैं कादमबरी जो बानवट द्वारा लिखी बानवट और बानवट ने इसको लिखा था अराउंड 7th century ठीक है फिर आयेगा हमारा अभिनव भारती जो अभिनव गुप्त द्वारा लिखी गई थी और इसको समय पीरड माने जाता है 950 से 1020 करीड ठीक है फिर लास्ट में आएगी हमारी पंच दर्शी जो 277 में एडविता द्वारा लिखे गई एडविता वेदान्त एडविता वेदान्त वेदान्त तो हमारा सही स्विकेंस ही होड़ा अगा साइकिंड ओप्शन बिलकुल सही हमारा नेक्स्ट पर चल दख कोशन नमबर 37 है हमार सामने चूज अकरेक्ट असेंडिंग ओडर ऑफ 20 को हमारा यहदा में अगल अर्केक्टर में सेंट professionals क आपको सब्सक्राइब तो सबसे पहले उमार हैं यह भी पर फीशन पाइबकिल करख और पर फिर तो समझा देता है तो सबसे पहले आमारे है यह को ब्रहा हो फिर हमारे पेडिस्ट्रल होते यह स्रोग थे तो यह और हमा फिर आता है शाफ्ट जो यह लंबा वाला जो होता एरिया या जो पिलर का होता एरिया, यह चाफ्ट होता है धना आता है capital यह जो एरिया होता है यह से यह रह तक का यह थोड़ा सा design में improvement होता हुआ कॉरियंथन में और आगे गया तो यह होता कैपिटल फिर उसके ओपर होता आर्किट्रेप तो हमारा चौत्था आप्शन बिल्कू सही है यह आपर नेस्ट कोशन के और बरतक कोश्चन नमबर 38 है हमारे सामने तो सबसे पहले बना देन उसके बाद में कौन सा बना तो सबसे पहले आएगा हमारा है परशुरामेश्वर मंदिर जो सेवंथ से एट सेंचुरी की बीस का बना हुआ है ठीक है सेंचुरी बोले तो शेताब देन आता है मुक्तेश्वर मंदिर जो 10th century का है फिर आता है लिंगराज मंदिर जो 11th century का है फिर आता है कौनार का सूर्य मंदिर जो जिसकी exact date हमें मालूम है जो 1230 देखिए जो 1200 आगे न तो इसको हम 13 शताबदी का बोल सकते हैं ध्यान रखना ठीक है अगर हम 11 शताबदी का किसी को बोल रहे हैं तो वह 1100 यानि 100 नहीं होगी उस 1100 से कम का समय होगा मतलब 1000 से 1100 का सम में हमारा 11th century होगा ठीक है तो यह हमारा sequence होगा fourth option हमारा बिल्कुल सही है next question के बड़ते question no.39 हमारा सामने choose the correct sequence of the painting in the chronal order देखिए समय के अनुसार हमें लगाना है paintings को तो सबसे पहले आएगी सबसे पुरानी वाली तो सबसे पुरानी आपको यहां पर द तो यहां पर बेपिस्ट्री ओफ क्रिस्ट की मिलेगी सबसे पुरानी जो 1400 72-75 के बीच की है ठीक है फिर आएगी देखिए यह जो बेपिस्ट्री ओफ क्रिस्ट है तो यह बहुत पुरानी पेंटिंग है और यह बनाए गए थी विराश्यों जो लियनार्डो का गुरू था विराश्यों ठीक है जो लियनार्डो का गुरू था वो और जो दोनोंने मिलकर यह पेंटिंग बनाई थी लेनार्ड द विंसी और विराशियोथ दोनोंने मिलकर यह बाली पेंटिंग बनाई थी Baptistism of Christ की ठीक है फिर आते हैं हमारे the Adoration of Maggie दे आड़ेशन में इसमें सिर्फ लियनार्दो का नाम है और इसने बनाईती 14801 में फिर आती हमारी लास्ट सपर लियनार्दो ने इसको बनाया था चोड़ा सो पिचाण में से अठाण में के बीच फिर लास्ट में आईगी इनमें मोना लिसा जो बनाएती पंदरा सो तीन में और मोना लिसा रखा हुआ है आपको भी पता होगा लूप या संग्राल है पैरिस के इंदर रखा हुए है ठीक है तो यह था हमारा सही सिक्वेंस अच्छिन पर चलते हैं और सामने आरेंज दा एडवर्टाइजिंग एजन्सी इन ओर अड़र ओफ देर इस्टैबलिश्मेंट जो यह इनि इस्टैबलिश्मेंट के अकॉर्डिंग हमें सेक्वेंस में लगानी है एजन्सी को तो सबसे पहले यह पर आईगी सबसे पुरा इसका एग्जेक्ट हमें पता है तो मैं आपे लिग देता हूँ उनिस्टैबलिश्मेंट के अनि एजन्सी है इसका स्टार्टिंग में नाम कुछ और था जब यानि ओफिशल नाम इसका ओगिल्वी अन्मदर रखा गया तो वहाला सन है हमारा उनिस्टैबलिश्मेंट फि फिर जो मैक एरिक्षन है जो मैक के एरिक्षन वाली कंपनी है इसको यानि 1902 में इस्टैबलिश्मेंट मिली ती फिर इसके भी कई सारे प्रॉसेस चले बाद में तो 1902 इसको मान सकते है ठीक है तो यह हमारा सइच सीक्वेंस है और सेकिंड ओप्शन बिलकुल सही हो जागा नच। सेFlow पर चलते है कॉस्टैन नंबर 41 है हमारा सामने और इने अ में ग्रीफेस ग्रेशन में major step होता है उसे हमें sequence में लगाने तो सबसे पहले हम आएंगे सबसे पहले हम creative work करते हैं then उसको उस file को pre-press में भीचते हैं pre-press में हमें थोड़ा सा idea हो जाता है then हम उसको final printing के लिए भीचते हैं then then finishing होते हो इसकी finishing and converting तो हमारा first option ही बिल्कुल सही लग रहा है question number 42 है हमार सामने arrange the name of the creative leader in Indian advertising in order of appearing अब हमें Indian जो एड़िटाइजर है leaders उनको सही sequence में लगाना है according to their ages ठीक है तो सबसे पहले आएगा मुंबई का यह अलिक पदम सी जो मुंबई का है 1928 में इनका जन्म होता है फिर आएगे प्यूस पांडे जो जैपूर के रहने वाले 1905 में इनका जन्म हुआ फिर आएगे हमारे प्रसुन पांडे जो उननीश सो एक सट में जन्म होता है इनलास में प्रसुन जोशी उननीश सो एकतर और यह जोशी मतलब यह पाड़ी है यह ठीक है तो पाड़ी है तो मतलब यूके की साइड के है ठीक हाइं अलमोरा के मिल्प्र प्रसुन जोश्य का बहुत ज्यादा नाम चलिया और फ्युस्पांदे तो वैसे बहुत बड़े हमाँ जाते है स्पेशली बोले तो अड़िटाइजिंग में ठीक है तो नेक्ट कोशन क्यों चलते हैं कोशन नमबर 43 हमारे सामने सेलेक्ट करेक्ट सीक्वेंस समय के अनुसार हमें लगाना ओर्डर में तो सबसे पहले हमारी इजीप्शन आर्ट आएगी इन चारों को देखे तो इजीप्शन आर्ट जो 31st century BC की है ठीक है century BC फिर आएगी हमारी ग्रीक आर्ट जो 1050 BC की मानी जाती है यनि स्टार्टिंग में 1050 BC माने जाएगा देन आएगी हमारी रोमन आर्ट जो 1st century BC की है ठीक है 1st century BC की देन आएगी हमारी बरोक आर्ट बरोक आर्ट हमारी 70 century की ठीक है century AD तो हमारा यही सजी सिक्वेंस है सही हो जागा तो second option हमारा बिलकुल सही जाएगा next option पर चलते question number 44 हमारा सामने select the correct sequence of sculptures in chronological order अब हमें जो sculpture है मूर्ती है उनको समी के नुशा लगाने तो सबसे पहले हमारा आयना चाहिए एज ओफ ब्रॉंज दा एज ओफ ब्रॉंज जो रियोडीन ने बनाया था इसके बाद आयेगा monument of third international जिसको हम टैटलीन टावर के नाम से भी जानते हैं टैटलीन टावर ठीक है जो कभी बना नहीं था टैटलीन ने इसको यानि सोचा था कि बनाऊंगा बट यह बना नहीं कभी यह 1919 में लगा था और 1920 तक यह हार मान चुका था फिर इसके बाद the king play with the queen the king play with the queen sculpture माक्स अंडिस्ट का मैक्स अंस्ट का मैक्स अंडिस्ट इसको बनाते है 1414 44 के अंदर और फिर लास में आते हैं बबून एंड यंग जो पिकासो द्वारा बनाया गया पिकासो आपको पता ही हरेक मीडम में काम किया था वो प्रिंट में काम किया स्कॉप्चर में भी काम किया इंस्टलेशन भी किया और पेंटिंग भी खूप करी तो मारा फॉर्थ ओप्शन आपे बिल्कुल साही है समय के साथ हमें लगाने तो सबसे पहले हमारा डीप राय चौधरी ही आएंगे जो बंगलादेश में जन्मु आठायसो निम्यानमे में इसके बाद आएंगे हमारा चिंतामनी कर जो काफी फेमस थे इन्होंने विदुष्की आत्रपी करी तो वेस्ट बेंगोल का जन्में चिंतामनी का और 1915 में का जन्म होता है नाग जी पटेल पटेल से आपको समझ जाना चाहिए गुजराती है ठीक है तो गुजरात में पैदा हुए 1937 में ठीक है गुजरात फिर आते हैं लत्ती का कट जो यानि बेसिकली 1948 में जन्म हो तो हमारा हो गया सही सिक्वेंस जो सहीर जाएगा नेक्स कोशन के वर बड़तक कोशन नमर फोटी सिक्स हमारा समने मैच्छ फॉलएंग देखिए जो चीजल होता है वह हम कटिंग वगरे के लिए यूज करते हैं तो हम सकप्चर को तरासने के लिए यह आएंगे चीजल को लेकर रोकर जो हम यूज करते है को यूज करते हैं तो उसको हम यूज करता है है अपने पॉट मेंं मेज्ट के लिए और वेक्टर के लिए हम कंप्यूटर यूज करते क्रियेट करनेका कि लिए ग्राइंडर हम लीफ्य झन को उबीद कलिए एधन्य लिटमि औरर अप्शन वक्षिनत्य जयाए तीन दो चार एक तीन हमारा थर्ड ऑप्शन बिल्कूल यहां पर सही हो जाएगा नेक्ट चोशन को चलते कोश्चन नमबर 47 हमार से हमने मैजदा फोल लहीं बिमल बैनर जी आएंगे यहां पर बिमल बैनर जी जो औरिगामी प्रिंट में दिखते हैं काम इनका नंगलाल बोस लीनो कट में काम करते हैं और लीनो कट में एक इनका शांदर काम है जो गांधी का दांडी मार्च वाला इन्होंने बनाया लीनो कट में फिर आते जगमोहन चोपरा जो कॉलोग्राफी बस है जैन सनतकर जो वूड इंटेगलियों करते हैं प्लस इंडिया में भी एवूडियों लेकर आए ठीक है तो हमारा अप्षिन हो जाएगा तीन एक चार दो तीन एक चार दो सैकिन अप्षिन हमारा बिलकुल सही हो जाएगा है यह आपर नेक्स्ट कुरे पढ़ते हैं क्रिशन नमबर 48 मैज फॉलेंग क्रिशन रेडिय का काम मस्करा जोतिभट का काम है कवल कृष्ण का काम लामा मलेवरप्पा और लास्ट में आते हैं अनुपम सूद जिन्होंने बनाई है ट्रिब्यूट ठीक है तो हमारा यह हो गया सीक्वेंस तीन चार दो एक तीन चार दो हमारा थर्ड ऑप्शन मिल्कुल सही हो जागा है यह पर नेस्ट चोर्शन पर चलते हैं कोर्शन नमबर 49 महां सामने मैज फॉलेग पिकाश्यों का काम ड्रीम है ठीक है इनका यह जो ड्रीम आला काम है दा ड्रीम इसको यह स्पैनिश कला का रहा रहा है तो तो स्पैनिश ब स्पैनिश कोर्शन नमबर 50 महां सामने मैज फॉलेग हिरंदास का काम है यहां पर स्वीट होम फिर आते हैं कृष्ण खन्ना जो बनाते हैं बंदर वाला काम है इनका राम कुमार का काम में लद्दाक मोनेश्ट्री विवान सुंद्रम का काम है डेथ ऑफ एसेडियन किंग ठीक है तो हमारा सही स्वीक्वेंस आपे लग चुका है और तो यहां पर हो जाएगा चौत्था ओप्शन हमारा बिल्कुल सही चार एक तो तीन ठीक है नेक्स्ट कुशन पर चलते ह अपर चलते हमारा सामने मैज दफॉलिएंग मैज दफॉलिएंग नौल्डे एमाइल हो जायागा हमारा एक्स्प्रेशनिजम में मालेविच काजमील जो सुप्रमेटिजम में है फिर आते हैं मोली नागजी जो बहुआस से रिलेटिड है उसे आट गूप ग्रूप की है प से यह जुड़े हुए हैं तो हमारा सही ऑप्शन यहापर हो जाएगा दो तिन एक चार हमारा थर्ड ऑप्शन यहापर बिल्कुल सही हो जाएगा नेक्स्ट क्यों चलते हैं कुर्शन नुबर 52 हमारा सामने मैज दफॉलिएंग एजे हिचकॉक यह फिल्म डारेक्शन में पॉल रांड जो लोगो डिजाइनर है जिन्होंने आई बिम का लोगो डिजाइन के था इवान चार्मेव का है हमारा बुक जैकेट के अंदर और फिर आते कसांड्रे जो पोस्टर डिजाइनर है ठीक हैं तो हमारे सारे लग गए एक तीन दो हमारा फॉर्थ ऑप्शन यहा सामने मैस फॉलोविंग तो दादर्जम के लिए आएंगे हमारा स्विट्जल लेंड में क्योंकि मही पे सेंटर था दादर्जम का और फिर एकस्पेस्टनिजम में आएंगे हम जर्मनी और मोडनिजम में वेस्टन यूरॉप एंड यूएस से एन आठ नूवे हमारा बिट कोशन पर चलते हैं कोशन नुमर 54 हमारा सामने मैस फॉलोविंग फिर एचमवी का लोगो जिसमें आपको डॉक दिखेगा फ्लेबोई का लोगो जिसमें आपको रैबिट दिखेगा डबली डबली एफ जो मशूर पांडा दिखेगा और लो कास्ट जिसमें क्रोकोडाइल ठीक है तो हमारा सही स्क्राइब से चार एक दो तीन चार फर्स्ट अप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा कोशन नुमर 55 है मैस फॉलोईंग मोना लीस संग्रहित है हमारी लोवरू मूजियम के अंदर एडिनम मस्जिद हमारी पंडुआ के अंदर और हमजा नामा विक् हमारा सैटिंड ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा नेक्स कोशन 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 नुमर 56 हमारे सामने मैस फॉलोईंग कंस्टक्टविजम में आएगा अलेक्जेंडर रेट चौन को दैन आएगा हमारा कंस्ट अन बैंक को सी बडिन स्पेस फिर आएगा एडगर देगा काम आएगा पोस्ट इंप्रेस निजम है यह फिर आता ब्रुक्लीन ब्रीज यह आएगा हमारा जॉन रैबलिंग में ठीक है जॉन राइबलिंग तो हमारा साइट स्पेस्ट हो गया तीन चार एक दो थीन चार एक दो हमारा थर्ड ऑप्शन बिल्कुल यहां पर करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट को बढ़ता है कोश्टन नमबर 57 हमारा सामने मैजदा फॉलेंग धीमान जो यह इनमें से रिलेट है पेंटिंग से क्योंकि यह आर्टिस्ता नगनजीत का यह चित्र सूत्र से रिलेटीड है खापुरी मंदिल से रिलेटीड है जो हमारी लिंग राज म जंदिर है और खूर आजाएगा हमारा जगती तो हमारा सही सेकर्स हो जाएगा 3142 हमारा फॉर्स्ट ऑप्शन यह बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्ट पर चलते कोश्टन नमबर 58 हमारे फॉलेंग सिर्दर पर्दू हमारी लोस्ट वैक्स मेटल कास्टि आजाएगी और डोक्र हमारी इंडिजीनियर्स मेटल कास्टिंग जो भारतिय शब्द एक डोक्रा फिर आता है बुष्मेर जो एक स्टोन कार्विंग के लिए यूज होता है और बुष्मर फिर आता है पाइरोमेट्रिक कॉन जो टेराकोटा को हीट करने के लिए काम आता ह जाएगा दो एक तीन चार दो एक तीन चार हमारा थर्ड ओप्शन यह पर बिलकुल करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट कॉर्शन पर चलते है कॉर्शन नमर 59 हमारा सामने मैच दा फॉलविंग जीन आप यह मैडम टॉस से जोड़ो लोईजर नेवल सन आ जाएगा रोयल टाइ हमारा फॉर्स बिलकुल सही हो जाएगा यह पर नेक्स्ट कॉर्शन पर चलते कॉर्शन नमबर 60 हमार सामने धनराज भगत शीवा डांस आ जाएगा प्रदोस जास गुपता आ जाएगा इन बॉंडेज जो काफी फेमस है राम किंकर बेज यक्षि से जुड़ जुड़ ठीक है बर्बील सिंग कट नादेशवार यक्ष राम किंकर बेज यह हमारा सही सेक्वेंस में लग गया बिलकुल तो हमारा थर्ड ऑप्शन बिलकुल करेक्ट है यह पर कॉर्शन नमबर 61 हमारा सामने अब असरेशन आएगा असरेशन में कह रहा है स्क्रीन प्रिंटिंग नui अनजरी के यूस योसे रहा है से और असी हम में याथेशन ऑन प्रिंटिंग रिखवार दोस्यक्राम क Kitchen के अदिन इस हम रिखेंशन आङ्द के घ्लolt केतल दो, करेक्ट हो हैं आप है कोस्टन नमबर 62 हमारे सामने है एलापोपे इस इंटाग्लियो प्रिंट मेकिंग टेक्निक फो उसिंग डिफरेंट कलर ऑफ इंक बिल्कुल सही एलापोपे एक शाबदे जो यूस किया जाता है इंटाग्लियो के अंदर डिफरेंट कलर की जो इंक है वो यूस करने के लिए फिर आता है रिजन में विकॉज टर्म अलापोपे मेन विट डॉल विट रेफरेंस टु अवार्ड ऑफ फैब्रिक यहां पर रिजन में बिल्कुल करेक्ट है जो अलापोपे का जो शाबदा मेने आया वो डॉल से है ठीक है विट डॉल विट रेफरेंस ओव वार्ड फैब्रिक तो मारा रिजन असरेशन बिल्कुल सही है हमारा फ़र्स अप्शन सही हो जागा बोत और करेक्ट नेक्स्ट क्वेशन पर चलता है असरेशन कहता है असरेशन सही है असरेशन प्रिंट बिल्कुल रोंक आगया है यहने उल्टाइक कहा है कि सर्फेस को यूस करके हम प्रिंट करते है रिजन कहा रह है बिकॉस फॉम दे बिगिण अ 27th सेंचुरी जिसिए नुन इमेज और इमेज वाला एरा सेम होता है और फिर आसे एचिंग के प्रासेस के और तो यह बिल्कुल रहूँ है हमारा अस्रेशन भी रहूँ है और रीजन भी तो हमारा बहुत है इंक रिच्ट हो जाएगा फॉर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा हमारा नेक्स्ट क्वेशन की बढ़ते हैं क्वेशन नमबर 64 असेशन केहते हैं राजर रभी परमा गेव अन इंडिया इडेंटिटी और एक्सेप्टेंस तो वेस्टन ओई पेंटिंग टेक्निक बिल्कुल सही रिजन दिया रहा है ही रिकोगनाइज दे इंडियन वैल्यू अन कल्चर ट्राइशन और गेव निव विजन तो इंडियन आर्ट रिजन भी यहां पे बिल्कुल करेक्ट कहा जा रहे है कि जो राजर भी वर माथ है उन्होंने फोरन के जो वैस्टन का ओईल पेंटिंग का उस टेक्निक को अपनाया और अपना यानि ट्राइशन बनाया थोड़ा सा तो यह बिल्कुल रिजन और असेशन और असेशन कोरेक्ट हैं तो हमारा यहां पे बहुतार करेक्ट हो जागा थर्ड उप्शन आपर बिल्कुल सही हो जाएगां next question पर चोलते है question no.65 असेशन कहता है there is no art tradition similar to tradition of rang mala painted in the world बिल्कु सही कहा रहा है जो जो रागमाला पेंट किया जाता है हमारे संगीत की दुनिया के लिए तो वो किसी और के यहनी कल्चर में दिखता नहीं है तो रीजन रीजन सही है have because abstract subject like music has been given a form in रागमाला पेंटि बिल्कु सही कहा जा रहा है जो म्यूजिक में फोर्म वह गहा होते है वो रागमाला में पेंट किया गया है तो हमारा रसेशन रीजन दोनों correct है तो हमारा बोथ हार correct हो जागा first option correct हो जागा next question पर चलते है question number 66 है हमारा सामने रसेशन के जाता है drawing is a basic component of the visual art बिल्कुल सही drawing हमारा basic component होता हमारे visual art में reason दिया जागा because without it form and image can't be create और इसके बिना कोई भी form create नहीं की जा सकती है जो बिल्कुल right है तो हमारा बोथ हार correct हो जाएगा next question पर चलते है question number 67 हमारा सामने असेशन कहता है burnini implied every sort of illusionism imaginable in his carvings बिल्कुल सही कहा जा रहा है burnini एक-एक detail को illusionism और imaginable के साथ कार्व करता था और बहुत अच्छे स्कप्टर थे स्कप्टर थे ना बनी रिजन यह जा रहा है he wanted to transfer his figure of hard and cold marble into warm flash and airy effect in fleeting moment और रिजन भी हमारा बिल्कुल सही है जो burnini है वो figure में कुछ ऐसा create करना चाहते थे transfer करते थे कि जो hard है और जो cold marble उसमें थोड़ा सा warm effect और air effect करना तो reason हमारा बिल्कुल सही है तो बहुत हरा हमारा correct हो जाएगा first option बिल्कुल सही हो जाएगा Q68 हमारा सामने assertion कहता है Andy Warhol is undisputed fine art master of mass media manipulation बिल्कुल सही कहा जा रहा है जो Andy Warhol है वो थोड़े undisputed रहे है एक fine art master के रूप में और reason में दिया रहा है Because he used image for popular celebrity of his time in his art और उन्होंने यानि इसके लिए है Celebrity की इमेज वो यूज करी अपनी art में तो यह reason गलत है ऐसा यानि celebrity को appease करने के लिए कुछ कियानी उन्होंने तो हमारा reason यानि गलत है Assertion सही है A is correct but R is incorrect तो हमारा first option सही हो जाएगा Next question क्यों बढ़ता है Question No.69 हमारा सामने Assertion कहता है Cognition is the intellectual process by which knowledge is gained about perception and ideas जो cognition होता है वो intellectual process होता है जिससे हम knowledge gain करते है perception and idea ठीक है यह वाली knowledge gain करते है तो Assertion हमारा सही है Reason देखते है Reason में कहा जा रहा है Cognition is dynamic of knowledge Cognition is dynamic of knowledge इसको हम right मान सकते है Accurate तो नहीं मानेंगे Right मान सकते है Reason तो हमारा होना चाहिए Near the correct तो हमारा second option सही होगा Question No.70 Assertion कहता है Many award and honors were bestowed on sculpture Sri Rambe Sutar in recognize of his phenomenon achievement Rambe Sutar उन्होंने कई सारे award वगेर जीते है और एक अच्छे सकप्टर की तरह उगरे है बिल्कुछ सही बल्लभाई Patel का जो statue है Statue of Unity वो इन्होंने ही बनाया है जो बहुत तॉलेस्ट माने जाता है पूरे वर्ल्ड में ठीक है Reason देते है Ram has mastery over the stone and marble sculpting but he delight in casting bronze and many of his most famous work are in bronze बिल्कुल सही का जा रहा है जो Ram Sutar अबतार है उन्होंने काम करना पसंद है but he delighted उनको फिर भी casting bronze casting में ज्यादा काम करना अच्छा लगता है most famous work in bronze और famous work भी उनके bronze कही है तो हमारा both are correct है हमारा option second सही हो जायागा both are correct next question पर चलते है Question No.71 Monument of Balzac is a sculpture by Agustre Doze in memory of the French novelist Balzac according to Rod in the sculpture aimed to portray the writer's personality rather than physical likeness बिल्कुल सही कहा गया reason में कि जो Agustre Doze उन्होंने यह वाला monument बनाया Balzac का जो एक novelist से है Balzac और physical likeness में जादा बताया तो यह बिल्कुल correct है Reason दिया जा रहा है After coming under the criticism the model was accepted by society the model was cast in bronze and immediately placed in the Balwader Doe Monte France बिल्कुल सही है reason हमारा तो बोथ हर करेक्ट हो जाएगा हमारा Next question पी चलते है Question No.72 Assession कहता है Nand Gopal Signature Style Is a blend of traditional contemporary art traditional को ब्लैंड करता है Contemporary art के साथ जो नंद Gopal है काफी अच्छे स्कॉप्टर और Madras movement के अच्छे माने जाते है Reason दिया जा रहा है Nand Gopal Sculpture often have a frontier aspect which is one of the defining character of Madras art movement बिल्कुल सही कहा जा रहा है इनका थोड़ा सा differentiate होता है कुछ नया निकल के आता है Sculpture में Nand Gopal KCS पन्नी करके son है son है son है बेटे है स्कॉप्टर है Madras art movement के भी अच्छे party यानि वो रहे member और ये चोल मंडल के भी Sculpture member है ठीक है तो हमारे both are correct रहे तो हमारा option हो जाएगा first option सही हो जाएगा both are correct next question पर चोल तो question number 73 accession many of the world's top famous logo use animal बिल्कुल सही famous जो लोगो है यानि world के top logo में आपको famous animals ही दिखेंगे ठीक है reason में कहा जा रहा animal imageries are very effective method of describing core attribute of a product or a company और यहां पर reason भी बिल्कुल correct कहा जा रहे जो animal की imagery are very effective method to describe core attribute of a product product के बारे में दिखाने के लिए जो animal को बहुत अच्छा से यूज होता है तो बहुत हार correct होगा यहां पर तो second हमारा option बिल्कुल सही होगा next question पर चलते है question number 74 accession कहता है the use of images with text is at the heart of the defining definition of graphic design जो graphic design की definition दी जा रहे है यहां पर बिल्कुल सही है जो image और text के यूज करता है वो उससे हमारी graphic design की definition बनती है बिल्कुल reason दी जा रहे है the combination decrease क्या decrease करते है graphic possibility by many time of magnitude तो यहां पर यह गलत है ऐसा कुछ इन दोनों का combination image और text का combination graphic possibility जो कभी decrease नहीं करता है तो हमारा accession तो सही है but reason गलत है तो हमारा R false हो जाएगा A true हो जाएगा second option सही है हमारा last question question number 75 accession कहता है most of the curriculum in design school is concerned with how to make things look good यह बिल्कुल कह सकता है क्यूंकि सभी concern करते है जो भी school teaching कराते है उनका सबका यही concern रहता है कि design को हम अच्छा कैसा बनाए क्या यानि beautify कर सकता है ठीक है तो यह बिल्कुल accession सही कहा जा रहा है reason में कहा जा रहा है critical role of graphic designers professionally plays in the delivery of information with accuracy not the look और जो critical role होता है graphic designer का वह accuracy को लेकर होता है तो हमारा reason में यह बिल्कुल सही है और accession भी सही है तो बहुत हार true हो जाएगी हमारा option यह बहुत हार correct हो जाएगा यह थर्ड option सही हो जाएगा तो यह था हमारे paper 3 के पूरे 75 question एक knowledgeable video को last time लेखने वाले को मैं a good learner मानता हूँ and you are an amazing learner तो देखिए अब पहले तो जाएगे सबसे यानि description box में उस link पर click करेजे और visual net का paper डाउनलोड कीजे और खुद attempt कीजे जिसके आपका knowledge confidence दोनों बढ़ना है और जब paper के लिए आप confidence होते हो तो आपको कोई नहीं रोख सकता paper crack करने के लिए ठीक है और अगर कोई आप अपने आपको week समझ रहे है तो या आप serious हो कि sir मैं करना चाहता हूँ तो उनके लिए मेरा paid course available है जिसमें मैं बहुत सारी vendors प्रोवाइड करता हूँ कोशन पिपर नाट यहीं टेस्ट चलती है और नोट्स मिलते हैं कोजिंग मिलती है और रिसेट एक्टिविटी के उपर जो आर्ट इंग कल्चर के एक्टिविटी होते हैं जिसमें आर्टिस और उसके वर्क और सबको डिसक्राइब के जाता है उस गुरूप का पार्ट आप बनोगे उस paid गुरूप में और फ्री कॉंटेट में आपको प्रोवाइड करता होगा तो अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्यू सो मैच वाचिक वर दिस वीडियो